हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं Public Engine. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कनाडा की जॉब्स के बारे में, कनाडा में भी ड्राइवर की जॉब्स के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। एक मोस्ट डिमांडिंग जॉब जिसके लिए आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं और बहुत आसानी से इन जॉब्स के लिए आप रिक्रूट किए जा सकते हैं, बहुत आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सारी की सारी जानकारी देने वाला हूं, साथ ही आपको बताने वाला हूं कैसे आप गूगल पर जाकर के डायरेक्टली सर्च करके और कनाडा की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सब कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है इस वीडियो में, वीडियो में बस एंड तक बने रहना है। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और आपको पता चल जाएगा कि आप कैसे जा सकते हैं कनाडा। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात होने वाली है कनाडा के driver jobs की, इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि कनाडा में जो है ट्रक ड्राइविंग की जॉब्स बहुत ज्यादा पॉपुलर है, बहुत ज्यादा ट्रक ड्राइवर जो है अलग अलग कंट्रीज से हायर किए जाते हैं, मोस्टली जो है इंडिया से हायर किया जाते हैं और वो भी पंजाब और हरियाणा साइड से। तो अगर आप ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं वहां पर और वो भी ट्रक ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं, हैवी ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं, तो भैया आपके लिए बहुत सारी जॉब्स है। और सिर्फ हैवी ड्राइविंग नहीं बल्कि आप अगर लाइट ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं, डिलीवरी ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं, टैक्सी ड्राइविंग का काम करना चाहते हैं, तो भी दोस्तों आपके लिए बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल है। बहुत सारी अलग अलग इंडिविजुअल कंपनीज हैं जो कि आपको हायर करने के लिए बैठी हुई है और जिनको जो है ड्राइवर्स की जरूरत है। दोस्तों आपसे जो दोस्तों कुछ ज्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं मांगी जा रही है, आपको जो है इतनी कम्युनिकेशन स्किल्स आनी चाहिए कि आप अपने क्लाइंट से बात कर सको, आप अपने मतलब मैनेजर से बात कर सको, आप जिसके अंडर काम कर रहे हो उससे बात कर सको, कम्युनिकेट कर सको बहुत आसानी से, ठीक है। आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, अंग्रेजी आनी चाहिए आपको ए वन ए टू, अगर बी वन लेवल तक की आती है तो बहुत भाई माशाल्लाह मजा ही आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ज्यादा एजुकेशन का कुछ करना नहीं है, आपसे कोई फॉर्मूला तो बनवाना नहीं है उन लोगों को, ड्राइविंग ही आपको करनी है, तो आपको एजुकेशन का इतना कुछ इसमें जरूरत नहीं पड़ने वाली एजुकेशन की। आप आठवीं पास है, दसवीं पास है, बारहवीं पास है, तो भैया आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं बहुत आसानी से। साथ ही जो सबसे जरूरी रिक्वायरमेंट है वो है दोस्तों आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। अगर आपके पास इंडिया का ड्राइविंग लाइसेंस है तो अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन अगर आपके पास फॉरेन का कहीं का ड्राइविंग लाइसेंस है दोस्तों, सपोज मलेशिया या फिर दुबई, ऐसी जगह का अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस हो तो भैया आपको एक एडवांटेज मिल जाता है, एडेड एडवांटेज मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको जो है जल्दी जॉब मिलने में जो है बहुत ज्यादा मदद हो जाती है दोस्तों। तो अगर आपके पास इंडिया के बाहर का कहीं का लाइसेंस है तो बहुत अच्छी बात है, इंडिया का है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आपको कुछ करना नहीं होगा, आप जैसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, आप वहां पहुंचने के बाद आपको जो है वहां के आ, मतलब लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होगा और इसमें एम्प्लॉयर जो है आपका वो आपकी मदद करेगा। आपको जो है जॉब के लिए अप्लाई करना है, जब आपको जॉब मिल जाएगी, वर्क परमिट मिल जाता है, आपको सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप वगैरह मिल जाती है दोस्तों। एक बार जब आप वहां पहुंच जाते हो उसके बाद दोस्तों आपका एम्प्लॉयर आपकी मदद करता है वहां का लाइसेंस लेने में। तो दोस्तों बहुत ज्यादा बातें हो गई, मैं आपको सबसे पहले एक चीज बता देता हूं कि अगर आप कनाडा की जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, फिर चाहे वो ड्राइविंग की जॉब्स हो, टीचिंग की जॉब्स हो, मतलब स्टोर पर्सन वेयर हाउस की जॉब्स हो, किसी भी टाइप की जॉब हो दोस्तों, आपको जो है एक कैनेडियन फॉर्मेट का सीवी और cover letter बनाना होगा। अगर आपके पास वो सीवी और cover letter है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो गूगल की मदद लीजिए, आप गूगल से बनाइए दोस्तों, किसी को एक रुपया देने की जरूरत नहीं है। अगर आप नहीं बना पा रहे हैं फिर भी तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे, जल्दी से नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट कीजिए दोस्तों और अपना सीवी और cover letter बनवा के तैयार कर लीजिए।
उसके बाद ही दोस्तों आप कनाडा की जॉब्स के लिए एलिजिबल हो पाएंगे और कनाडा की जॉब्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अब जरूरी मुद्दे पे आ जाते हैं कि भैया कनाडा में अगर जॉब सर्च करनी है ड्राइविंग की तो कैसे सर्च कर सकते हैं, ड्राइवर की जॉब्स के लिए हमें करना क्या होता है। तो चलिए आपको दिखाता हूं अपने लैपटॉप स्क्रीन पर।
दोस्तों हमें कनाडा की ड्राइविंग जॉब सर्च करने के लिए सिंपली गूगल पे जाना है और गूगल पे जाके टाइप करना है driver jobs for foreigners in Canada. हम जैसे ये टाइप करेंगे वैसे ही हमारे पास बहुत सारे सजेशंस आने लगेंगे दोस्तों, लेकिन हमें सजेशंस पे ध्यान नहीं देना है, हमें बस टाइप करना है और टाइप करने के बाद सर्च कर लेना है। सिंपली सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं बहुत सारे आपके सामने वेबसाइट्स लिंक्स वगैरह आएंगे, लेकिन यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपके पास जॉब्स कनाडा। उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे तो कुछ जॉब्स लिस्टेड भी हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है हंड्रेड प्लस मोर जॉब्स। इस पे जाना है हमें, हंड्रेड प्लस मोर जॉब्स पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी हम हमारे सामने जॉब्स अवेलेबल होंगी दोस्तों, ये सारी जॉब्स जो है कुछ एक ऐसी जॉब्स हैं जिनके लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है फॉरेन ट्रक ड्राइवर, कंपनी का नाम है एग्री फ्रेश, ठीक है, और इन्होंने जो है पोस्ट की हुई है फॉरेन ट्रक ड्राइवर के नाम से ये जॉब, जिसके लिए ये लोग हायरिंग कर रहे हैं, ट्रक ड्राइवर के लिए हायरिंग कर रहे हैं लोग। नीचे की तरफ आपको जो है सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी इस वेबसाइट पर कि भैया आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है, आपको क्या क्या करना होगा, सारी की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। यहाँ नीचे देख सकते हैं टिपिकल पे भी आप देखने के लिए मिल, आ, मिलेगा आपको यहाँ पर कि चौबीस हज़ार से लेकर एक लाख मतलब कैनेडियन डॉलर तक आप कमा सकते हो आ, सालाना। लेकिन वो है ना कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी उसके लिए, ठीक है। नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या होना चाहिए, class A one drivers licence होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, उसके बाद नीचे की तरफ आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर ड्राइवर्स एब्स्ट्रैक्ट विथ थ्री और फ्यूअर वायलेशंस, वायलेशंस नहीं होनी चाहिए आपके लाइसेंस पे। उसके बाद एक्सेलेंट कम्युनिकेटर होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं आपके वो रेट जो है वो किया हुआ है, आ, मतलब डिवाइड किया गया है कि किस हिसाब से आपको पे रेट मिलेगा, ठीक है। वो सारी की सारी जानकारी आप ले सकते हैं और सिंपली जो है आप apply on and agree fresh वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इतना सिंपल सा आ, मतलब प्रोसेस है दोस्तों। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, उसके बाद आपको आना है इसी पेज पे लेफ्ट साइड पे दोस्तों। लेफ्ट साइड में जो है आपको अलग अलग और भी सारी कंपनीज देखने के लिए मिलेंगी। Coca Cola Canada bottling limited जो कि एक बहुत अच्छी कंपनी है, यहाँ पर भी आपको देख सकते हैं लिखा हुआ है कि भैया अठारह साल से ऊपर के होने चाहिए, आपके पास कोविड वैक्सीन होनी चाहिए, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन होनी चाहिए और लाइसेंस होना चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। सारी जानकारी आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएंगी, आपको क्या क्या करना है, कितना वजन उठाना पड़ सकता है, कितने घंटे काम करना पड़ सकता है, ठीक है, सारी की सारी जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं ये ड्राइवर की जॉब अवेलेबल है, इसमें ट्रक ड्राइविंग नहीं लिखा हुआ है। रिक्वायरमेंट्स में क्या चाहिए, पासपोर्ट चाहिए बस। यहाँ पर जैसा आपके सामने देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों, मैं वही चीज़ें बोल रहा हूँ, मैं अपनी साइड से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ कि हाँ ऐसा मत बोलना कि हाँ ये झूठ बोलता है, ये वो बोलता है। बहुत सारे लोग हैं जो कमेंट बॉक्स में आकर के ये सारी चीज़ें बोलते हैं, तो ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने पढ़ करके दिखा रहा हूँ, आप खुद देख सकते हैं दोस्तों। यहाँ टैक्सी ड्राइवर की जॉब अवेलेबल है, ठीक है, जिसके लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं सारी की सारी जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, शेड्यूल क्या होने वाला है, अवेलेबिलिटी क्या क्या होनी रहेगी आपकी, सारी की सारी जानकारी। ये देखिए यहाँ सैलरी जो है सत्ताईस डॉलर्स आपके सामने देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। कितने घंटे काम करना है ये भी लिखा हुआ है, और आ, कितने मतलब घंटे काम करने के बाद कितने दिन काम करना है, कितने सैलरी आप कमा सकते हो, सारी की सारी जानकारी आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगी। जिसके बाद जो है आप इजीली जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो देखा आपने कितनी आसानी से जो है आप driver jobs के लिए सर्च कर सकते हैं। अगर आप किसी डिफरेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप उसी टाइप से जैसे मैंने कीवर्ड डाला है इसी टाइप से जो दोस्तों आप डिफरेंट जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको गूगल पर जाके सर्च कर लेना डायरेक्ट। और अप्लाई करने का तरीका ये बहुत सिंपली है दोस्तों, इन पे किसी भी पे कहीं पर भी अप्लाई पे क्लिक करोगे आपको जो है थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पे ले जाया जाएगा, या फिर कहीं एक पोर्टल खुलेगा जिस पे आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, सीवी और cover letter डालना होगा दोस्तों, और आप इजीली जो है इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ईजी प्रोसेस होता है। लेफ्ट साइड में देखेंगे इतनी सारी जॉब्स अवेलेबल है, और लेफ्ट साइड में किसी जॉब पे क्लिक करेंगे तो राइट साइड में उसी जॉब की जो है आपको डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों। तो वेट करना छोड़िए, जल्दी सीवी cover letter बनाइए और जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आप ड्राइवर की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस गूगल पे जाना है, सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको जो भी जॉब पसंद आ रही है, जो भी जॉब आपके रिक्वायरमेंट से, आपकी आपकी क्वालिफिकेशन से मैच कर रही है दोस्तों, आप उन जॉब्स के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सीवी और cover letter की जरूरत पड़ने वाली है, जैसा कि आपने खुद देख लिया दोस्तों। तो जल्दी से सीवी और cover letter बनाइए और इन जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कर दीजिए। अप्लाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तों। अगर आप इंडियन रेज्यूमे यूज कर रहे हैं या फिर यूरोपा रेज्यूमे यूज कर रहे हैं तो वो काम नहीं आने वाला है, इसीलिए ध्यान दीजिए और सही तरीके से सही डॉक्यूमेंट्स के साथ अप्लाई कीजिए दोस्तों। ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।